प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपको सिखाने वाला हूं अपनी वीडियोस में फ्री म्यूजिक एवं साउंड इफेक्ट को लगाना। यदि दोस्तों आप इस तरीके से अपनी वीडियोस में फ्री म्यूजिक एवं साउंड इफेक्ट लगाओगे तो आपके पास कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा और जो भी पैसा उस वीडियो से मिलेगा वो पूरा का पूरा आपको ही मिलेगा। इसलिए दोस्तों आप लोग वीडियो को पूरा देखें और सीखें कि हम किस प्रकार से अपनी वीडियोस में फ्री म्यूजिक लगा सकते हैं एवं साउंड इफेक्ट को लगा सकते हैं। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। दोस्तों क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइट पर टिक कर देना है। दोस्तों अभी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों फिर आप वीडियो देखने में मस्त हो जाओगे और लाइक और सब्सक्राइब करना भूल जाओगे। दोस्तों अब आपको क्या करना है, सर्च बार में सर्च कर लेना है यूट्यूब डॉट कॉम और दोस्तों सर्च कर लेना है यूट्यूब डॉट कॉम लिखकर। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो रहा है। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें। आप लोग देख सकते हो नया पेज ओपन हो गया है। फिर दोस्तों आपको ऊपर साइड में देखना है थ्री डॉट के नीचे, थ्री डॉट के नीचे आपके चैनल का एक लोगो दिखाई देगा जिस पर आपको दोस्तों क्लिक कर देना है। जैसे ही आप थ्री डॉट के नीचे आपके चैनल का जो लोगो दिखाई देगा आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पर कॉर्नर में एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो एक छोटा सा पेज ओपन हो गया है। फिर दोस्तों आपको यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे जिसमें आपको योर चैनल पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप योर चैनल पर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन दोस्तों आपको यहाँ से कस्टमाइज चैनल का एक ऑप्शन होगा जिस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करोगे तो आपके पास फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप लोग वीडियो को तो देख लेते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लिया करो, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए हर एक टॉपिक पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हो नया पेज ओपन हो रहा है, तब तक हम थोड़ा वेट कर लेते हैं।
दोस्तों आप लोग देख सकते हो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर एक नया पेज ओपन हो गया है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में इस साइड देख सकते हो थ्री डॉट है, इसके लेफ्ट साइड में ये क्रॉस का आइकन है, इसके नीचे आप लोग देख सकते हो आपके चैनल का लोगो होगा। फिर one two three four five six seven monetization वाले सेक्शन के नीचे दोस्तों मोनेटाइजेशन वाले सेक्शन के नीचे आपको ये ऑप्शन मिलेगा। फिर इसके नीचे आप लोग देख सकते हो ये म्यूजिक का साइन सा बना हुआ है, आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप दोस्तों इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर लिखा आ जाएगा ऑडियो लाइब्रेरी। और दोस्तों आप लोग देख सकते हो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देने लगेगी। जब आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे मोनेटाइजेशन का सेक्शन है, उसके बाद एक ऑप्शन को छोड़ देना है, फिर उसके बाद सबसे एंड में नहीं यहाँ पर है ये मोनेटाइजेशन के बाद एक ऑप्शन छोड़ देना, उसके बाद ये म्यूजिक का ऑप्शन है जिसे हम ऑडियो लाइब्रेरी के नाम से जानते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे जो है हमें साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, लेकिन आपको अपनी कैटेगरी के हिसाब से भी सिलेक्ट करना है। तो क्या करना होगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो ये म्यूजिक का साइन है, किसका है, म्यूजिक का आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है why using YouTube library you agree with YouTube library term and condition. फिर दोस्तों आपको क्या करना है, सर्च और फिल्टर लाइब्रेरी पर जैसे ही आप क्लिक कर, क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो है बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, एक ट्रैक टाइटल का, मूड का, आर्टिस्ट नेम, ड्यूरेशन और ये जेनर करके है, इसका दोस्तों ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ पर किसी भी सॉन्ग को सुनना है, आप लोग देख सकते हो इसमें सब यूट्यूब का साइन बना हुआ है। दोस्तों जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ पर इस सॉन्ग को सुनना है, हम आपको दिखा देते हैं। जैसे ये वाला सॉन्ग है, आप लोग देख सकते हो ये सॉन्ग जो अभी थोड़ा टाइम लग रहा है इसमें, आप लोग देख सकते हो ये सॉन्ग आप सुन सकते हो, इसमें आपको कॉपीराइट नहीं मिलेगा। फिर दोस्तों आप क्या कर सकते हो, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। जैसे ही दोस्तों आप डाउनलोड पर क्लिक कर दोगे तो आपका जो ये है डाउनलोड होने लगेगा। आप लोग देख सकते हो ऊपर आ गया है download file see notification for download status. दोस्तों ये जो है आपकी माई फाइल्स होगी, यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। आप दोस्तों जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ कैटेगरी के हिसाब से सर्च करना है, सर्च कैटेगरी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है हम ट्रैक टाइटल पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे हम ट्रैक टाइटल पर क्लिक करेंगे, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ टेक्निकल और अप्लाई कर देता हूँ। दोस्तों जैसे ही मैंने टेक्निकल करके अप्लाई किया, दोस्तों यहाँ पर जो है term and condition about the, दोस्तों यहाँ पर ये जो नहीं आया हुआ है, लेकिन अब हम क्या करते हैं इसको जो है यहाँ से हटा देते हैं। हटाने के बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो है बहुत सारे म्यूजिक हैं, आप लोग देख सकते हो लगभग एक हज़ार चार सौ बयासी करके यहाँ पर जो कुछ म्यूजिक आप क्या सकते हो। यहाँ पर जो नेक्स्ट पेज है इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने फिर से नया पेज ओपन हो जाएगा और बहुत सारे जो है म्यूजिक आ जाएंगे। आप यहाँ से किसी भी म्यूजिक को उठाकर अपनी वीडियोस में लगा सकते हो। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सब में यूट्यूब का लाइसेंस है, तो आपको इसमें कॉपीराइट क्लेम देखने को नहीं मिलेगा। यदि हम साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर आएंगे दोस्तों, जैसे ही हम साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर आएंगे तो आपके पास यहाँ से बहुत सारे जो है साउंड मिल जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए मैं आपको यहाँ पर एक साउंड है जो सुनाता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर इस साउंड को शुरू कर देता हूँ, कार ड्राइव बाई इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो है थोड़ा टाइम लगता है स्टार्ट होने में, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे यहाँ नेटवर्क थोड़ा स्लो है। दोस्तों यहाँ पर ये जो स्टार्ट हो जाएगा, आप यहाँ पर जैसे ही डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे आप लोग देख सकते हो स्टार्ट हो गई, आप लोग देख सकते हो। जैसे ही दोस्तों आप डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके ऊपर देख सकते हो ये डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, आप यहाँ से देख सकते हो रो पेज ऑफ तीस। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप हंड्रेड पर भी कर सकते हो, म्यूजिक में भी और यहाँ से भी। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। जैसे ही आप नीचे बॉटम में कुछ इस तरीके से आपको एक साइन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने जो है फिर से नए हैं, नए नए जो है ओपन हो जाएंगे। यदि दोस्तों आप यहाँ से डालोगे तो आपको कोई भी जो है कॉपीराइट क्लेम नहीं मिलेगा। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ सर्च लाइब्रेरी पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर कुछ थोड़ा इधर आते हैं, यहाँ पर सर्च फॉर फिल्टर लाइब्रेरी पर दोस्तों क्लिक करते हैं तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर है सर्च फॉर फिल्टर लाइब्रेरी। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर भी हम टेक्निकल लिख लेते हैं, टेक्निकल और सर्च कर लेते हैं। दोस्तों सर्च टेक्निकल लिखकर हम जैसे ही सर्च करते हैं तो आप लोग देख सकते हो हमारे पास जो है कुछ यहाँ पर आ गए हैं म्यूजिक। जैसे आप लोग देख सकते हो, जैसे यदि हम इसको सुने तो थोड़ा जो है स्टार्ट होने में टाइम लग जाता है। आप लोग देख सकते हो स्टार्ट हो गया, आप लोग सुन सकते हो। तो इसको भी यदि आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे और जो डाउनलोड हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो लाइसेंस टाइप जिसमें यूट्यूब का साइन बना हुआ है, ये सभी जो है copyright free है। जैसे कि हम मान लीजिए यहाँ पर इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं। अब हम आपको जो है वापस दिखाते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हो जैसे आप म्यूजिक पर आओगे, ट्रैक टाइटल करके आप सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर जो है बहुत सारे मिल जाएंगे। जैसे आपको यहाँ पर एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड का एक ऑप्शन मिलेगा और पहले इसको हटा देते हैं, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड, एक एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड। दोस्तों जब आप एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएंगे। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा है लाइसेंस टाइप सीसी। दोस्तों आप यहाँ से भी लगा सकते हो सॉन्ग, लेकिन आपको जो है इनका क्रेडिट देना होता है। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना हो, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद आपको जो है इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर डन कर देंगे और जब आप इस साउंड को यहाँ से जो है डाउनलोड कर लोगे, जैसे आप लोग देख सकते हो डाउनलोड हो गया है। जब दोस्तों आप इसे डाउनलोड, इसको हम हटा देते हैं, जब आप इसको डाउनलोड कर लोगे तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी जो है लिंक देनी पड़ेगी एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड वाले। जैसे कि आप इस सॉन्ग है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा। जब आप किसी भी सॉन्ग पर क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको क्या करना होगा, डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर जैसे ही आप सीसी पर क्लिक करोगे तो आपको जो है इसको कॉपी कर लेना है और आपको अपनी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देना है। दोस्तों फिर जो है आपको कॉपीराइट क्लेम देखने को नहीं मिलेगा जब आप जो है इनका जो है क्रेडिट आप दे दोगे सॉन्ग का। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर एट्रीब्यूशन, पहले इसको जो है हम यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ पर सर्च फॉर फिल्टर लाइब्रेरी पर क्लिक करते हैं। आप एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड वाले पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो कोई को क्रेडिट नहीं देना और यहाँ पर भी आपको जो बहुत सारे सॉन्ग हैं, बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं जो आपको देखने को मिलेंगे। आपको जो भी पसंद आता है आप यहाँ से लगाइए और देखिए कि आपको कौन-कौन से जो इसमें म्यूजिक अच्छे लगते हैं, कौन-कौन से साउंड इफेक्ट अच्छे लगते हैं। यदि कोई भी डाउट है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो सॉरी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए या आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं कि आप अब अपनी वीडियो में फ्री म्यूजिक एवं copyright free music एवं साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो यूट्यूब की इस लाइब्रेरी में। दोस्तों आप यहाँ से यूज करोगे तो आपको अपनी वीडियो में जो है कहीं भी कॉपीराइट क्लेम देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारी और वीडियो को देखिए।